आप कहते हैं वो रैली की भाषा है, ये कहते हैं आत्ममुग्ध हैं। तो ये दोनों बड़े कंट्रास्ट चीजें हैं। देश का नाम संबोधन हो रहा है या रैली हो रही है? एक तो बात ये प्राचीर से, लाल किले के प्राचीर से। Right sir,
हमें प्रधानमंत्री जी के भाषण को देश के प्रधानमंत्री का भाषण मानना चाहिए। अगर उस दृष्टि से देखेंगे तो हमें प्रधानमंत्री जी ने जिस जिम्मेदारी के साथ 130 crore देशवासियों की ताकत की बात की है, उन्होंने कहा हमें किसी से सर्टिफिकेट नहीं चाहिए, हम 130 crore लोग एक साथ मिल करके इस देश को आगे बढ़ा सकते हैं। देश आगे बढ़ रहा है। उन्होंने दुनिया के सर्टिफिकेट की बात की है, मगर दुर्भाग्य की स्थिति है कि जब सेना पे सवाल उठेंगे, सर्जिकल स्ट्राइक पे सवाल उठेंगे, एयर स्ट्राइक पे सवाल उठेंगे, कहाँ ऐसा देश वयम पंचाधिकम शतम, अटल जी के ज़माने में अटल जी गए थे यूएन में, सरकार congress की थी। आज आप ऐसे विपक्ष बन चुके हैं कि आप विरोध करते करते पाकिस्तान के साथ खड़े हो जा रहे हैं, चाइना के साथ खड़े हो जा रहे हैं। इसलिए हमें आत्ममंथन की जरूरत है। हम 130 crore लोग अगर चाहेंगे तो अगला जो 2047 का जो वर्ष होगा और जो हमारा लक्ष्य है विकसित भारत का, वो हम पूरा करेंगे। भारत विश्वगुरु का क्या है?
right sir, right sir,
प्रतीक जी एक सवाल पूछ लीजिए कि प्रधानमंत्री तो बोलते हैं 10
पहले
एक
साल में
2022 का,
मिनट बोले बोले
हो जाएगा, विकसित हो जाएगा, मुझे सिर्फ 60 महीने दे दो, मैं देश को कहां से कहां पहुंचा दूंगा।
प्रतीक जी
अब 2047 कर दिया, तो एक फिक्स टाइमलाइन थोड़ा दे दो।
राइट सर, सत्यम देंगे जवाब, देंगे देंगे आपके आपके सवाल का जवाब देंगी वो।
ये ले लो।
प्रतीक जी
जी जी,
देखिए, जिनसे इस देश में 58 साल में बिजली नहीं आई, वो कह रहे हैं प्रधानमंत्री जी 10 साल में इस
पहले 2022 का जो लक्ष्य दे चुके हैं।
आज भी बिजली नहीं आ रही 24 घंटे।
देश को विकसित और विकसित करेंगे
प्रतीक जी,
शिवम भाई, शिवम त्यागी जी, आज भी देश में बिजली नहीं आ रही है, आप आंकड़े देखिए।
प्रधानमंत्री जी, करेंगे। ये कोई परिवारवाद थोड़ी ना चल रहा है कि देश में हजारों नेता जेल चले गए, पहले पिताजी, पहले नानाजी प्रधानमंत्री बन गए, जाते जाते अपनी बेटी को बना गए, वो जाते जाते अपनी बेटे को बना गई, वो जाते जाते अपने बहू को बना गए,
दूसरी बात, हमें कोई सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है कि कौन देशभक्त है और कौन देशद्रोही है। हम यहाँ पे सारे जितने व्यक्ति खड़े हैं, प्रतीक जी को मिला के, इनके पूरे क्रू को मिला के,
मैं
वो जाते जाते अपने, नहीं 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 नहीं
और 130 crore भारतीय यहाँ पर देशभक्त है।
सबसे अनुरोध कर रहा हूं।
नहीं नहीं सर, हाँ आप ही देशभक्त हैं, congress वाले ही तो देशभक्त हैं, बाकी तो देश की जनता तो पागल है।
आप सर्टिफिकेट नहीं देंगे किसी को भी, आप किसी को भी सर्टिफिकेट नहीं देंगे जैसे आपने अपने पहले वक्तव्य में दिया कि आप ही देशभक्त है और हम देशभक्त नहीं है।
इन्होंने कहा ना 58 साल में congress ने यह कर दिया, देश की जनता का तो कोई है ही नहीं।
यहाँ पे सब देशभक्त है, 130 crore भारतीय देशभक्त है
देश की
नहीं, वो ये कहते हैं,
यहाँ पर,
जनता को तो आप
नहीं देखिए,
क्या कहते
पागल समझ रहे हो।
वो ये कहते हैं कि आप जब कंट्रीब्यूशन
क्या कहते
और कोई पाकिस्तान के साथ, चाइना के साथ नहीं खड़ा हुआ यहाँ पे,
गिनाते हैं,
हैं, सुन तो लीजिए।
कोई पाकिस्तान और चीन के साथ नहीं
let
हाँ क्या
खड़ा।
me ask, जब वो कहते हैं जब
बिल्कुल।
क्या कहते हैं?
आप कंट्रीब्यूशन गिराते हैं तो नेहरू जी को नहीं काउंट करते हैं।
हाँ, किसने कहा? जो इस देश के पहले प्रधानमंत्री हैं वो हैं, उनका कंट्रीब्यूशन कैसे भी कोई डिनाई कर देगा। लेकिन मुझे आप एक चीज बताइए, इस देश के लोगों को ना आउट ऑफ साइट और आउट ऑफ माइंड वाली बात बहुत है, जो दिखता नहीं वो है नहीं। एक चीज बताइए, इस देश में क्या अकेले नेहरू जी की वो है इच्छा शक्ति?
वो शब्द का इस्तेमाल ना करिएगा जो आपके चेहरे पे आने वाला है।
नहीं नहीं, आप मुझे भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव, चाटेकर बंधु, और बताइए नेताजी कहां हैं, सरदार वल्लभ भाई पटेल कहां हैं?
जी जी,
जहां भी नजर उठाइए, जहां
अरे
अरे सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने ऐसा कुछ नहीं है, Sardar Vallabh भाई Patel जी के ऊपर, अरे क्या बात कर रहे हैं, कैसे वल्लभ भाई पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल वही व्यक्ति है जिन्होंने आरएसएस को बैन किया था,
आप सुनिए, जहां भी नजर उठाइए, Nehru institute, Indira ji institute, Rajiv Gandhi institute, हवाई अड्डा उन्हीं के नाम का, सब कुछ उन्हीं के नाम का। आज अगर ये देखिए, ये बीच में चिल्ला, आज अगर इस देश के प्रधानमंत्री कहते हैं, ये क्या चिल्ला चिल्ली
Please cool down,
याद कर
है, ये क्या चिल्ला चिल्ली,
Ishan brother
को बैन किया था।
मतलब इस देश के और बाकी लोगों का जिन्होंने इस देश की आजादी में हिस्सा लिया, अगर हम उनकी बात करते हैं जो कि congress से ही थे, इन परिवारवादियों को इतना दर्द हो जाता है कि राहुल जी की
Ishan, उनको भी नहीं बोलने दिया। एक मिनट ब्रदर, वन मिनट,
नहीं, कोई दर्द नहीं है किसी को।
फैमिली के बारे में क्यों बात नहीं कर रहे आप?
मैं आ रहा हूं, just give me a second, just give me a second. Samajwadi party जी, वरना अभी तुरंत इल्जाम आएगा मेरे ऊपर। समाजवादी पार्टी,
बाजारे नुमाइश में मैं घर बार संभालूं, बाजारे नुमाइश में मैं किरदार संभालूं, घर बार संभालूं कि तेरा प्यार संभालूं।
प्यार संभाल लीजिए, बाकी सब आ जाएगा
प्यार ही संभाल लीजिए
अब मैं प्रधानमंत्री जी का भाषण देखूं या प्रधानमंत्री जी के किए हुए काम देखूं,
अपने आप उसी में।
दोनों।
देखिए जो बड़े नेता होते हैं वो कोई एक नारा देते हैं और उसे लोग सदियों तक याद रखते हैं।
तो वो तो कहते हैं दोनों जी। देखिए देखिए एक बात मैं कहना, मैं sir just give me a second, मैं आपको काट नहीं रहा हूं, बस मैं बराए मेहरबानी कह रहा हूं मैं आपसे, आप मेरी बात सुनिए।
80 साल पहले
मैंने कहा ना, उस व्यक्ति ने आप कुछ भी कहा, मैं उनकी निंदा भी कर सकता हूं, उनके विचारों से सहमत हुआ जा सकता है, असहमत हुआ जा सकता है, बहुत बातें ऐसी हो सकती है जिसमें असहमत भी हो सकते हैं आप। लेकिन एक बात तो है कि एक महिला के लिए वो छोटी लग सकती है बात आपको, मुझे बार बार मैं कहता हूं, पॉइंट ऑफ डिबेट में करता हूं, छोटी बात हो सकती है, एक शौचालय देना और ये सोचना कि उसके लिए एक शौचालय हो, ये छोटी नहीं हो सकती किसी भी दृष्टिकोण से।
मैंने
75 वर्ष बिताने के बाद ये छोटी नहीं हो सकती बात।
जिन्होंने 300 करोड़ रुपए लगा दिए हो सैफई महोत्सव में, और
महिला के लिए जो महिला किचन में,
मैं
योगी जी की सरकार ने 2 करोड़ 68 लाख
जो रसोई में काम करती है,
आ रहा
टॉयलेट बनाए,
उसके लिए शौचालय लेकर आए
नहीं, नहीं, Ishan, let him
उनको कहां पता होगा?
उसके बाद 2
reply,
जी मैं तो चुप हूं सर,
करोड़ लोगों को गैस कनेक्शन दे दिया।
let him reply.
मैं उस बात की सराहना करता
मैं
प्रतीक जी, महिलाओं
हूं,
of course I will come to you, of course इसके बाद
को
4.5 करोड़ लोगों ने भरवाया नहीं सिलेंडर।
आप ही के पास आऊंगा,
बताइए, जवाब दीजिए, क्यों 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 सिलेंडर के दाम इतने बढ़ गए हैं, बताइए ना।
मैंने या किसी भी पैनलिस्ट ने
ऑफकोर्स सिलेंडर पे आऊंगा। माधव जी सिलेंडर पे उन्होंने सवाल उठाया था, मैं आऊंगा, उन्हीं के पास आऊंगा।
प्रतीक जी, मैंने या किसी भी पैनलिस्ट ने शौचालय की आलोचना नहीं की है।
जी जी,
और इस देश में निःशुल्क शौचालय
तो कंट्रीब्यूशन भी तो है, उसको तो दीजिए, क्रेडिट तो दीजिए, आप क्रेडिट भी नहीं दे रहे हैं, राइट।
नहीं, वो काम अच्छा है, लेकिन आप रिसर्च करना, इस देश में निःशुल्क शौचालय बनाने की शुरुआत श्री मुलायम सिंह यादव जी की सरकार ने की थी 1989 में। सबसे पहले उन्होंने कहा था कि महिलाएं खुले में जाती हैं, खेतों में जाती हैं, उन्होंने गांव-गांव जो है निःशुल्क शौचालय बनवाए थे। उसे प्रधानमंत्री जी ने आगे बढ़ाया, हम उनकी सराहना करते हैं इस बात के लिए। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूं, 80 साल पहले गांधी जी ने नारा दिया था अंग्रेजों भारत छोड़ो, जन जन आज भी याद रख करता है उसे। लगभग उसी दौर में नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने कहा तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। लाल बहादुर शास्त्री जी ने कहा जय जवान जय किसान। ये कुछ नारे ऐसे होते हैं। हमारे प्रधानमंत्री क्या करते हैं, हर तीसरे महीने नया नारा, हर तीसरे महीने।
मैं बताता हूं, उनका भी एक नारा है। नहीं
यार बीच में क्यों बोलते हैं शिवम भाई, मैं तो नहीं बोला आपके बीच में, तो आपका नंबर आएगा, बोलने दो मुझे।
नहीं, मैं बीच में, आप भी तो बहुत बोलते हो सर, बोलिए आप। नंबर आ गया, अभी समय कहां बचा है?
अब ये 8 साल में 800 नारे दे चुके हैं, किसी को याद है इनका कोई नारा? अब की बार क्या किया है उन्होंने, शास्त्री जी ने कहा था जय जवान जय किसान, माननीय अटल बिहारी वाजपेयी जी ने उसमें जोड़ा जय विज्ञान। हमारे प्रधानमंत्री जी खुद तो खैर उनकी शिक्षा विक्षा पर प्रश्न चिन्ह लगते रहते हैं, लेकिन मुझे लग रहा कोई सलाहकार भी उनका अच्छा नहीं है।
उन्होंने बहुत बढ़िया नारा दिया, नहीं नहीं सर, उन्होंने बहुत अच्छा नारा दिया,
अब देखिए, अब मेरी मजबूरी है बीच
उन्होंने उसमें जोड़ दिया जय अनुसंधान,
घर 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 तिरंगा।
में बोलना। प्रतीक जी नहीं नहीं, हर घर तिरंगा नहीं, मैं देश नहीं लुटने दूंगा, हम फिर भ्रष्टाचार से अलग हट रहे हैं।
उन्होंने उस नारे में जोड़ा नहीं। अगर चिल्ला के कंपटीशन करना है, चिल्ला के कंपटीशन करना है तो मैं भी चिल्लाता हूँ।
मैं देश नहीं लुटने दूंगा।
ये तरीका गलत है, बिल्कुल तरीका गलत, ये बिल्कुल तरीका गलत है, ये बिल्कुल तरीका गलत बिल्कुल तरीका गलत है, प्रतीक जी ने रोकिया, बिल्कुल बिल्कुल ये तरीका गलत है।
इस देश के प्रधानमंत्री जी ने लाल किले से कहा है मैं देश नहीं लुटने दूंगा। और एजेंडा भी वही है, एजेंडा भी वही है, और डिबेट भी इसी बात पे थी, डिबेट भी इसी बात पे थी।
मेरा एक वाक्य बचा हुआ है केवल, उन्होंने जोड़ा जय अनुसंधान। कोई मुझे बता देगा विज्ञान में और अनुसंधान में क्या अंतर है? विज्ञान में ही तो अनुसंधान होता है।
नहीं नहीं,
तो
कमाल की बात
अनुसंधान दृष्टि है।
पता नहीं कोई सलाहकार भी उनके पास नहीं है कि जो ये बता सके।
ना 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 सर, अनुसंधान दृष्टि है, अनुसंधान दृष्टि है, अनुसंधान दृष्टि है।
सर, देखिए, नहीं नहीं, देखिए
ना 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 ना, that
विज्ञान अपने आप में ही
देखिए इनके
is an approach
अनुसंधान है। No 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 no,
प्रतीक जी, अब मेरे को भी मौका दीजिए।
sir.
research विज्ञान में ही होती है।
मैं बता देता हूं, विज्ञान में आपकी अप्रोच होती है। विज्ञान एक साइंस है, साइंस हो गया, लेकिन आपकी जो एटीट्यूड है वो अनुसंधान मूलक है,
हाँ
विज्ञान बिना अनुसंधान के टिका ही नहीं रह सकता, जीवित ही नहीं रह सकता विज्ञान।
अनुसंधान मूलक है। आप हिस्ट्री भी पढ़ें, आप हिस्ट्री भी पढ़ें, लेकिन अनुसंधान मूलक हो सकती है।
देखिए देखिए,
जी जी,
दो लाइन बोलूं प्रतीक जी, दो लाइन बस,
तुष्टिकरण में धसी हुई पार्टी और उसके प्रवक्ता को यह तो अच्छा लगा नहीं कि सबका साथ
सिर्फ 10 सेकंड दीजिए,
no
सबका विकास सबका
ये दो लाइन बोल।
no,
विश्वास एक नारा है, क्योंकि इन्होंने तो एक ही जात की राजनीति और एक ही धर्म की राजनीति करी है ना। इसके अलावा सौगंध मुझे इस मिट्टी की, मैं देश नहीं लुटने दूंगा।
भाई आपको गालियां देनी सिखाई जाती है, आपके ट्रेनिंग में गालियां देनी सिखाई जाती है और डिबेट में आकर उन गालियों को परोसते हैं आप।
अब ये फिर से ये देखिए, अब मतलब हम प्रधानमंत्री जी की बात नारे बताने लगे तो ये बर्दाश्त नहीं
आपके पास कोई कायदे की बात तो होती नहीं,
right
कर पाते।
ये कोई
sir, right sir, right sir, right
मैंने कहा गाली दी,
कायदे की बात तो इनके
sir,
ये देखिए, नहीं बड़ी
पास होती नहीं। ये इन्हें गाली
right, very
नहीं।
देनी सिखाई जाती है, गालियां देते हैं।
अब एक चीज बताइए, वो बोले मैं सुन रहा था, वो बोल रहे मुझे बोले तो सुनना पड़ेगा ना।
ना नहीं नहीं जी, let
अरे आप अपनी पार्टी की बात रखो, दूसरों को गालियां दोगे क्या?
हाँ अपने की ही रख रहे हैं। कहां गाली दी आपको बताइए, क्या गाली, क्या दी गाली, क्या गाली, गाली नहीं, गाली क्या दी है बताइए, गाली क्या दी, गाली क्या दी, गाली क्या
अभी अभी गाली दे रहे हो आप, क्या कह रहे हो आप मेरी पार्टी के बारे में क्या कह रहे हो? नहीं, मैं कहने लगूं कि दुनिया का नंबर 1 चोर मोदी है, मैं बोलने लगूं,
no
दी?
आपको अच्छा लगेगा या नहीं लगेगा?
no no, गलत बात है, गलत sir, no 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 no, I won't allow you.
ये minority तुष्टिकरण को गाली नहीं, सुनिए सुनिए, माइनॉरिटी तुष्टिकरण को गाली बता रहे हैं। मुस्लिमों के बच्चों को मैं बाहर निकालूंगा जब वो यहां से निकल जाएंगे, सीएए के प्रोटेस्ट में जो जेल में है उनको बाहर निकालूंगा, तब तुष्टिकरण है तो बोलूंगा मैं। जब अफजल गुरु के लिए नारे लगेंगे तो मैं तुष्टिकरण के लिए बोलूंगा उनको, बिल्कुल रहेंगे।
अच्छा, वो जेल में ही रहने चाहिए, वो जेल में ही रहने चाहिए और बिल्किस बानो के बलात्कारी छोड़ देने चाहिए, बलात्कारियों को छोड़ देंगे, हत्यारों को छोड़ देंगे, देशद्रोहियों को छोड़ देंगे, देशद्रोहियों
अगर पुलिस वालों को मारोगे तो जेल में ही रहोगे ना, अगर बलात्कार करोगे तो जेल में ही रहोगे। तुष्टिकरण वाले को तुष्टिकरण
Right right
को रिहा कर देंगे।
वाला ही कहा जाएगा।
sir, sir, cool down, cool down, right, Congress,
Prateek ji, पहले तो मैं इनसे पूछना चाहती हूँ कि किसने जो है पुलिस वालों को किसने मारा, सुधांशु जी को किसने मारा था, सुबोध कुमार को किसने मारा था।
सुबोध कुमार,
दूसरा मैं इनसे पूछना चाहूंगी कि वो कौन, चिन्मयानंद कौन है, कुलदीप सेंगर कौन है, वो तिरंगा यात्रा कठुआ में
बुलंदशहर में।
no,
जो निकली वो कौन थे। खैर ये तो इनसे सवाल है जिनका सवाल का जवाब कभी दे नहीं सकते। मैं आपसे पूछा, आपने बोला कि महिलाओं के सम्मान में
ये देखिए सर्टिफिकेट भी अपने आप ही
हाँ
जो है
दे दिया कि
हाँ,
शौचालय की व्यवस्था की गई, वो
सवाल का जवाब नहीं दे सकते।
घोटाला पे भी बात कर लीजिए भ्रष्टाचार,
congress पार्टी है प्रतीक जी जिसने सबसे पहले महिलाओं के सम्मान में और महिलाओं की रक्षा हेतु, महिलाओं के हित के लिए जो है वो महिलाओं के हक में कानून लेकर आए, और उसके खिलाफ जो है आरएसएस वाले और बीजेपी वाले जो है जनसंघ वाले बैठ गए धरने पर कि ये कानून क्यों लाए गए, क्यों महिलाओं को जो है प्रॉपर्टी में अधिकार दिया जा रहा है,
फिर भी महिला को आरक्षण नहीं दिला पाई, फिर भी महिला
right sir,
क्यों महिलाओं को शादी में
को आरक्षण नहीं दिला पाई, फिर भी
right right right,
अधिकार दिया जा रहा है, दिला पाई।
महिला को आरक्षण
Now BJP, now the BJP.
मैं गौ भक्तों पर, राम भक्तों पर गोली चलाने वालों के बीच में हूं, जो केवल दुश्मनों पर गोली चलाती है और दुश्मन के दांत खट्टे करती है। मैं उस पार्टी का कार्यकर्ता हूं। आप बताइए कि जिस तुष्टिकरण के नाम पर, जिस धर्म के नाम पर उनकी पूरी राजनीति टिकी हुई है, उनका चश्मा एक ही रहेगा। आप अनुसंधान बोलें, आप सर्टिफिकेट की बात करें, आप तिरंगे की बात करें, हर एक में इस बीच जो तिरंगे को लेकर डिबेट हुई है, दुर्भाग्य है। फिर हमने तिरंगा लगाया, आपने तिरंगा लगाया,
अरे
हमने भी
आपने केवल नेहरू
तिरंगे को लेकर डिबेट तो
तिरंगा लगाया,
लगाया,
आपने करी।
हमने भी
केवल नेहरू,
अब तक सर 2 दिन पहले जो है
लगाया तिरंगा, ऐसा कुछ नहीं है।
आपको कोई नहीं दिखाई देता है,
आरएसएस ने तिरंगा लगाया,
प्रतीक जी
केवल पंडित नेहरू।
तिरंगा ही नहीं लगाया गया सर,
इस देश को आजादी के लिए बहुत लोगों ने
नंबर 1 एक्सपोर्टर
तिरंगा ही नहीं लगाया
कुर्बानियां दी है,
कैसे बन गया बीच में?
गया।
बहुत लोग
और दूसरे पे पूछे
नंबर 1 एक्सपोर्टर
शहीद हुए हैं,
जा रही हूँ, जो
कैसे बन रहा है बीच में?
मगर आप केवल नेहरू, गांधी
अनुसंधान का नारा देने वालों ने
मोदी जी का राज है देश में, नंबर 1
का परिवार, परिवारवाद,
बजट क्यों कट किया?
एक्सपोर्टर कैसे बन रहा है?
और उस तुष्टिकरण ने आज congress
और मुझे आखिरी
बजट क्यों कट किया सर?
की क्या हालत कर दी है, ये सभी
की एक लाइन बोलने दीजिए
बजट क्यों कट किया
जानते
मैं
आपने?
दुष्यंत कुमार जी की,
ये
हैं।
दूंगा।
अनुसंधान
दुष्यंत कुमार जी की एक लाइन
आप
बजट क्यों कट किया
बोलने दीजिए।
ना ना, ठीक
आपने?
क्या चीज,
है ठीक है, मैं पूरा पूरा दरख्तों के सामने पूरा पूछूंगा।
आपने बजट क्यों कट किया ये बताइए ना।
पूरा देश जानता है प्रतीक जी किस तरीके से आप अपने अगल बगल भारत को बदलता हुआ देख रहे हैं,
आपने बजट क्यों कट किया? आप अनुसंधान और विज्ञान का नाम लेते हो और उसी का बजट काट देते हो, आप उसी का बजट
सत्यम,
मगर आपको
काट देते हो।
सुप्रिया सत्यम, सुप्रिया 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 सुप्रिया
बर्दाश्त नहीं हो रहा है। एक परिवार की केवल एक परिवार की
के रवैया चाहिए।
सुप्रिया,
चरण वंदना करके congress किस हालत में पहुंच गई है, और क्षेत्रीय पार्टियां जो केवल परिवार के द्वारा चल रही है उनकी क्या स्थिति है।
देखिए हर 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 आप ये बताइए जो उन्होंने अच्छे काम किए उसकी भी तो बात एक बार होनी चाहिए।
right,
अरे पहले जो आपसे सवाल पूछा जा रहा है उसकी तो आप जवाब दे दीजिए।
अच्छे नहीं, अच्छे भी आप ये बताइए ना, आप 2G की बात, आप भ्रष्टाचार और आपका नाता बहुत पुराना है।
जो आपसे सवाल पूछे जा रहा है उसका तो जवाब दे दीजिए।
रितु चौधरी जी, आपकी पार्टी और भ्रष्टाचार का बहुत पुराना नाता है।
आपने बजट क्यों कट किया?
one by one,
आप 2G के बारे में क्यों नहीं बात करते?
रिसर्च
आप कॉमनवेल्थ घोटाले के बारे में क्यों नहीं बात करते हो? सब आप लोग को ईडी से और क्यों डर लगता है?
मैडम, आप जो नोटबंदी के बारे में क्यों नहीं बात करते हो?
नहीं, किस चीज के बारे में?
नोटबंदी के बाद जो है काला धन डबल कैसे हो गया, उसके बारे में क्यों नहीं बात करते हो आप?
काला धन कैसे डबल हो गया? आप ही तो इतनी बातें कर रहे हैं क्योंकि ये इनका राज है।
नोटबंदी के बाद काला धन डबल कैसे हो गया?
आप देखो हकीकत के धरातल पे, आप देखो सड़क सुरक्षा, किसके बारे में आप बात करोगे?
जो है आपने 10 लाख करोड़ जो है उद्योगपतियों का माफ किया, उसके बारे में क्यों नहीं बात करते हो आप?
सड़क सुरक्षा कितनी दुरुस्त हो गई है।
right right, Supriya Supriya Supriya, cool down, cool down, yeah, very close and then Ishan
मैं बस सिर्फ इतना कहना चाहता हूं, बाकी सारी चीजों पर जो ध्यान लगाना है वो लगाइए। इस देश के प्रधानमंत्री ने बहुत साफ क्लियर शब्दों में कहा है कि भ्रष्टाचार के खिलाफ मुझे इस देश का 140 करोड़ लोगों का साथ चाहिए। जो भ्रष्टाचारी हैं आपको आमतौर पर इसी तरह से डिबेट में चीखते चिल्लाते बिलखते और इस तरह की बहुत सारी तस्वीरें आपको ईडी के दफ्तर के बाहर, congress के दफ्तर के बाहर, समाजवादी के दफ्तर के बाहर या कहीं पर भी दिखने को मिलेगी। लेकिन यह तय है, इस देश के प्रधानमंत्री जी ने पहले भी कहा था कि मैं देश नहीं लूटने नहीं दूंगा, और जिसने लूटा है अगर उसने घर में 50 फीट
उसको छोड़ूंगा भी नहीं,
प्रतीक जी, देश लूटने वाली
नीचे भी धन गाड़ के रखा है, निकाल के ले आएंगे।
Ishan
Bhajpa,
ये जो 50-50 करोड़ दबा के बैठे हैं ना,
Ishan,
देश भाजपा के द्वारा
इनका दर्द ऐसे ही दिखेगा।
चाहे प्रधानमंत्री जी चिल्लाएं, भारतीय
लूटा जा रहा है और बुरी तरह से लूटा जा
ये देखिए, ये
one by
जनता पार्टी के
देखिए, मैंने
रहा है।
प्रवक्ता चिल्लाएं,
भ्रष्टाचारियों की बात की, वो तीनों congress वाले एकदम एक साथ गुस्से में आ गए।
कोई एक ऐसा कोई संस्थान नहीं रहा, कोई ऐसा
one, one by one,
चाहे प्रधानमंत्री जी चिल्लाएं,
police नहीं रहा जिसको भाजपा ने लूटा नहीं।
चाहे प्रधानमंत्री जी कहीं से भी चिल्लाएं, चाहे भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता चिल्लाएं, झूठ सच नहीं हो जाएगा।
right, one by one, one.
पहली बात तो यार, इसी बात पे मैं दुष्यंत कुमार जी को फिर से याद करना चाहूंगा और ये बोलना चाहूंगा, कैसे कैसे मंजर सामने आने लगे हैं,
हाँ, मैं मानता हूं भ्रष्टाचारी भ्रष्टाचारी रहेंगे।
और गाते गाते लोग चिल्लाने लगे हैं।
गाते गाते लोग चिल्लाने लगे हैं, अब तो इस तालाब का पानी बदल दो, ये कमल के फूल अब कुमलाने लगे हैं, ये कमल के फूल अब कुमलाने लगे हैं।
जी जनाब, देना चाहेंगे आप जवाब?
क्योंकि इनको आदत रही है, इतने सालों में आदत रही है।
इन्हें आदत डाल लेनी चाहिए।
परिवार ने जो कहा, मंत्री ने कहा ये रात है, तो अफसर ने कहा ये रात है, संतरी ने कहा ये रात है, ये सुबह सुबह की बात है।
बहुत अच्छा, बहुत खूब।
तथ्यों से दूर रहना।